Today we are going to discuss about preamble. तो देखिए polity की सीरीज में अभी तक अपन क्या-क्या देख चुके हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, किसी भी एरिया को गवर्न करने के लिए दो मेजर कंपोनेंट की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे फॉर एग्जांपल यदि इंडिया है तो इसको गवर्न करने के लिए अपनी holy book constitution of India है, जिसमें rules, regulation, objective, nature of state, ये सारी चीज़ें दी गई हैं। और इन रूल्स रेगुलेशन को इंप्लीमेंट कराने की जिम्मेदारी तीन बॉडीज पर है, लेजिस्लेटिव बॉडी, एग्जीक्यूटिव बॉडी और जुडिशियल बॉडी। अब अपनी ये जो पहला कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, अपनी होली बुक है, इसका डेवलपमेंट, इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड अपन देख चुके हैं। उसके बाद अपन ने इसके सैलिएंट फीचर्स भी देख लिए हैं। उसके बाद इस बुक को रेलेवेंट बनाए रखने के लिए इसमें क्या किया जाता है, अमेंडमेंट किए जाते हैं, एडिशन और डिलीशन किए जाते हैं। और उसका पावर किसके पास है, पार्लियामेंट के पास है। लेकिन उसका एक एक्सेप्शन है जो है BASIC STRUCTURE DOCTRINE, जो कि केशवानंदा भारती जजमेंट में निकल कर आया था। तो ये सारी चीजें अपन देख चुके हैं और आज अपन डिस्कस करेंगे PREAMBLE पर। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं आपको लेक्चर स्टार्ट, लेक्चर प्लान बता देता हूं। तो सबसे पहले अपन व्हाट इज PREAMBLE देखेंगे, उसके बाद अपन PREAMBLE से रिलेटेड कुछ कीवर्ड्स देखेंगे जो PREAMBLE में दिए गए हैं, उनकी डेफिनेशन देखेंगे, upsc प्रीलिम्स में पूछे जा सकते हैं, इवन मेंस में भी पूछा जा सकता है इससे रिलेट करके क्वेश्चन। उसके बाद अपन क्या करेंगे, सिग्निफिकेंस ऑफ द PREAMBLE देखेंगे। फिर अपन PREAMBLE की, PREAMBLE में कौन कौन से अभी तक अमेंडमेंट हुए हैं, या PREAMBLE से रिलेटेड मैं आपको जजमेंट बताऊंगा कि PREAMBLE संविधान का भाग है कि नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है कि नहीं है। फिर उसके बाद मैं आपको कुछ फैक्ट्स बताऊंगा प्रीलिम से रिलेटेड जो PREAMBLE से पूछे जा सकते हैं। इस तरीके से अपना लेक्चर कंप्लीट होगा। तो स्टार्ट करते हैं व्हाट इज PREAMBLE. तो देखिए, जैसा कि फॉर एग्जांपल यदि आपकी polity की लक्ष्मीकांत देखेंगे आप, जो किताब है उसमें आप देखेंगे कि सबसे पहले इंडेक्स दिया है, फिर इंडेक्स के बाद चैप्टर स्टार्ट होते हैं, पहला चैप्टर, दूसरा चैप्टर, तीसरा चैप्टर, चौथा चैप्टर। तो इसी तरीके से ये जो अपनी होली बुक है इसका जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है उसी को PREAMBLE कहा जाता है। तो क्या है ये इंट्रोडक्टरी पार्ट है इस किताब का, और इस, इस बुक में, इस इंट्रोडक्टरी पार्ट में क्या-क्या दिया है। तो इस इंट्रोडक्टरी पार्ट में जो अपने कॉन्स्टिट्यूशन मेकर्स थे उनका पर्पस, उनके प्रिंसिपल और उनकी फिलॉसफी दी गई है। वो भारत को कैसा बनाना चाहते थे या भारत कैसा होना चाहिए, उसके क्या ऑब्जेक्टिव है, ये सारी चीज़ें इसमें दी गई है अपने इंट्रोडक्टरी पार्ट में। अब अपना जो PREAMBLE है वो चार चीजों को बताता है। पहला ये बताता है कि कॉन्स्टिट्यूशन का सोर्स कौन है, फिर बताता है कि इंडियन स्टेट का नेचर क्या होना चाहिए, उसके बाद ये बताता है कि ऑब्जेक्टिव क्या है, भारत को आगे भविष्य में क्या-क्या अचीव करना है, जो कॉन्स्टिट्यूशन मेकर का सपना था, भारत कैसा होना चाहिए। उसके बाद लास्ट में आप देखेंगे कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन है इसको कब अडॉप्ट किया गया है, ये सारी चीजें दी गई हैं। और ये स्टेटमेंट को आपको यूज करना है मेन्स आंसर राइटिंग में, क्योंकि ये बहुत एमिनेंट पर्सनैलिटी का कथन है जो कि इंपॉर्टेंस ऑफ PREAMBLE कहीं ना कहीं बताता है। तो आप यह हिंदी में भी पढ़ सकते हैं। अब अपन देखते हैं ये PREAMBLE है, इसको आपको जरूर रीड करना है, क्योंकि क्या बोलते हैं एज अ इंडियन सिटीजन ये पता होना, सबको PREAMBLE पढ़ना चाहिए। और एक upsc की तैयारी, पीएससी या कोई भी एग्जाम की तैयारी करने वाले विद्यार्थी को तो जरूर से ये PREAMBLE पढ़ना चाहिए। तो आप इसको रीड जरूर कीजिएगा और यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं।
तो चलिए अब हिस्ट्री देखते हैं कि PREAMBLE की शुरुआत कैसे हुई है, क्या PREAMBLE कैसे अपने संविधान में जुड़ा, क्या चीज़ें थी, कब पहली बार रखा गया था, उसके बारे में बात करते हैं। तो देखिए, जैसा आपको मालूम है जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली थी उसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन लाया गया था वही आगे जाके क्या बना, PREAMBLE बना। और इसको अडॉप्ट कब किया गया था, बाईस जनवरी 1947 को। अब जो PREAMBLE है वो नॉट एनफोर्सेबल इन कोर्ट है। इसका क्या मतलब होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके जो फंडामेंटल राइट है यदि उसका ब्रीच होता तो आप सीधे सुप्रीम कोर्ट चले जाते हैं, लेकिन यदि आपको आपका कोई राइट है वो ब्रीच हो रहा है तो आप PREAMBLE के आधार पर कोर्ट नहीं जा सकते, क्योंकि PREAMBLE नॉट एनफोर्सेबल है, जबकि फंडामेंटल राइट क्या है, जस्टिसिएबल है और एनफोर्सेबल है, है ना। अब तो फिर PREAMBLE किस लिए यूजफुल होता है, तो फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने आपको बताया कि, कि अपनी किताब जो संविधान की किताब है उसका पार्ट तीन जो है वो फंडामेंटल राइट है, और मान लीजिए उस फंडामेंटल राइट में कोई आर्टिकल है और उस आर्टिकल को लेके यदि कोई एम्बिग्यूटी होती है तो उसको कहीं ना कहीं रिजॉल्व करने में PREAMBLE का क्या होता है, यूज़ किया जाता है। जैसे सुप्रीम कोर्ट बहुत सारे जजमेंट में कहीं ना कहीं उनने PREAMBLE का यूज़ करके कोई ना कोई जो भी जो भी केस था उसका कहीं ना कहीं क्या किया है, सॉल्यूशन किया है। तो PREAMBLE एम्बिग्यूटी को दूर करने के काम आता है। तो आप इसको रीड कर सकते हैं। देखिए यहाँ लिखा है इंटरप्रिटेशन ऑफ आर्टिकल कहीं ना कहीं PREAMBLE के माध्यम से किया जाता है। अब आप यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। तो चलिए अब अपन कंपोनेंट्स ऑफ द PREAMBLE देखते हैं। तो देखिए मैंने आपको बताया चार कंपोनेंट है कि ये जो PREAMBLE है इसका सोर्स कौन है, तो वो भारत की जनता है, पीपल ऑफ इंडिया है। कि ये जो आपको मालूम होगा ये जो संविधान है किसने बनाया, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने बनाया, और उस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को इनडायरेक्टली किसने इलेक्ट किया था, भारत की जनता ने या पीपल ऑफ इंडिया ने किया था। और जब संविधान अपनाया गया तब लिखा गया कि we the people of India, अपन जो भारत की जनता है वो इस संविधान को कहीं ना कहीं शक्ति प्रदान करती है। तो आप यहाँ सोर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन देख सकते हैं। फिर उसके बाद आप आगे रीड करेंगे तो नेचर ऑफ इंडियन स्टेट दिया है कि इंडिया स्टेट कैसी होना चाहिए। तो इंडिया कैसा होना चाहिए, sovereign, socialistic, secular, democratic, republican polity होना चाहिए। फिर और आगे पढ़ेंगे तो ऑब्जेक्टिव दिए हैं कि भारत को कैसा, मतलब भारत को समाज में क्या क्या अचीव करना है। तो अपन को जस्टिस, लिबर्टी, इक्वलिटी, फ्रेटर्निटी, ये सारी चीजें अचीव करना है, ये सब अपने संविधान के क्या है, ऑब्जेक्टिव्स हैं। उसके बाद लास्ट में आप देखेंगे तो कब अपन ने अपने संविधान को अडॉप्ट किया वो दिया गया है। छब्बीस नवंबर 1949 को अपने संविधान के कॉन्स्टिट्यूशन के बहुत सारे प्रोविजंस को क्या लागू कर दिया गया था, और उसके बाद बचे हुए सारे प्रोविजन को छब्बीस जनवरी 1950 को लागू किया गया था। यहाँ हिंदी में भी आप देख सकते हैं। अब कीवर्ड्स इन द PREAMBLE, तो अपने संविधान में बहुत सारे कीवर्ड्स दिए हैं जिनको आपको समझना जरूरी है, उसकी डेफिनेशन आपसे पूछी जा सकती है। तो आप शुरुआत पढ़ेंगे, जो मैंने बोला पढ़ना आपको जरूरी है, उसमें दिया है we the people of India. तो ये मैंने आपको बता दिया कि जो संविधान की शक्ति का स्रोत है या पावर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है वो कौन है, भारत की जनता है। और इसमें सोवरेनिटी का क्या मतलब होता है, आप यहाँ भी देखेंगे सोवरेनिटी का मतलब होता है कि हम अपने फैसले बिना किसी दबाव के ले रहे हैं। मतलब जो इंडिया की जनता है वो अपने कोई भी डिसीजन लेती है तो उसके ऊपर किसी का भी दबाव नहीं है, वो फ्री है अपने डिसीजन खुद लेने के लिए। इसी तरीके से इंडिया भी एक सोवरेन कंट्री है। जैसा कि आपको मालूम है कि अपने ऊपर ब्रिटेन ने बहुत सालों तक शासन किया और अपन ब्रिटेन के क्या थे, डोमिनियन थे, लेकिन जैसे ही अपन इंडिपेंडेंट हुए तो अपन ने सोवरेनिटी वर्ड का यूज किया। सोवरेनिटी वर्ड का क्या मतलब होता है कि अपन अपने डिसीजन जो है वो किसी भी बाहरी स्टेट के दबाव के बिना या कोई भी इंटरनल दबाव के बिना फ्री होके ले रहे हैं। जैसे आज अपन को यदि रशिया और अमेरिका से रिले अपने कहीं ना कहीं इंटरनेशनल रिलेशन रखने हैं तो अपन फ्री हैं, अपन किसी के दबाव में नहीं है कि कोई अपन को बोलेगा तब अपन, अपन किसी के साथ क्या करेंगे, इंटरनेशनल रिलेशन बनाएंगे। अपन अपने जो रिलेशन है अपने अपन फ्री हैं। और अपनी जो लेजिस्लेटिव असेंबली है, लेजिस्लेचर है, वो क्या करती है, उसके पास पावर है लॉ बनाने का, और वो भी लिमिटेशन के अंदर है। लिमिटेशन के अंदर मतलब जैसे मैंने आपको बताया था जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो संविधान के दायरे के अंतर्गत कार्य करती है, इसे ही कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म या संविधानवाद कहा जाता है। तो इंडिया क्या है, एक सोवरेन कंट्री है, अपने डिसीजन फ्री होके लेती है, किसी के दबाव में नहीं है। तो आप यहाँ रीड करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। अब आप देख सकते हैं प्रस्तावना में मुख्य शब्द हिंदी में। और मैं आपको बता दूं, जैसे फॉर एग्जाम्पल आपको मालूम है कि भारत कॉमनवेल्थ का सद-, कॉमनवेल्थ का मेंबर है, भारत कहीं ना कहीं यूएन का मेंबर है, तो भारत ने ये जो मेंबरशिप ली है अपनी मर्जी से ली है और भारत चाहे तो जब चाहे इसको छोड़ सकता है, किसी के दबाव में नहीं है। अब आप यहाँ देख सकते हैं सोशलिस्ट, अगला वर्ड सोशलिस्ट, देखिए तो S S I, socialist, secular और इंटीग्रिटी, ये जो तीनों शब्द हैं अपने संविधान में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 के द्वारा जोड़े गए थे। तो सोशलिस्ट किससे जुड़ा आपको समझ आ गया। अब भारत का सोशलिस्ट कैसा है, सोशलिज्म जो चाइना और रूस में सोशलिज्म है उसके जैसा या भारत का कुछ अलग है? तो भारत का सोशलिज्म जो है वो डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है। जो रशिया है, जो चाइना है, वहां पे जो सोशलिस्ट कल्चर है वो इस तरीके का है कि वहां की जो स्टेट है, वहां की जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, वो सारे रिसोर्सेज अपने हाथ में रखती है और उनका क्या करती है, डिस्ट्रीब्यूशन करती है। लेकिन भारत का डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है, मतलब अपने यहाँ पे देखेंगे आप प्राइवेट कंपनी भी है और सेंट्रल, सेंट्रल मतलब गवर्नमेंट की कंपनी भी है, पब्लिक सेक्टर यूनिट भी है। तो अपने यहाँ जो है प्राइवेट और गवर्नमेंट दोनों साथ साथ चलती है, दोनों को एग्जिस्ट करती हैं, इसे डेमोक्रेटिक सोशलिज्म कहा जाता है। और अपना जो सोशलिज्म है वो गांधीज्म और मार्क्सिज्म का क्या है, मिक्सचर है कहीं ना कहीं, और उसमें भी लीनिंग टुवर्ड्स क्या है, गांधीज्म है, गांधी की, गांधीज्म की तरह झुका हुआ है। जबकि रसिया और चाइना का जो अपना सोशलिस्ट कल्चर है वो मार्क्सिज्म की तरफ ज्यादा झुका हुआ है, मार्क्सिस्ट पर ही आधारित है। और अब आप यहाँ पे रीड करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। और उनका जो सोशलिज्म है वो क्या बोलता है, equitable and equal distribution of resources. और भारत का सोशलिज्म भी ऐसा है, लेकिन मैंने जैसा कि आपको बताया अपना डेमोक्रेटिक सोशलिज्म है। और आप यहाँ पे देखेंगे अपना एम क्या है, पावर्टी को खत्म करना है ना, डिसीजेस को, इनइक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी को, ये सारी चीजें अपन को क्या करना है, समाज से खत्म करना है। तो आप रीड करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। आप यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। अब देखिए सेकुलर, तो देखिए मैं सेकुलर को आपको पहले भी बता चुका हूँ, सैलेंट फीचर्स में भी बता चुका हूँ और बीच-बीच में बात करता रहा हूँ। सेकुलरिज्म का मतलब क्या होता है, जैसे ये फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट से जुड़ा है, मैंने आपको पीछे बता दिया था। इसका मतलब ये होता है, देखिए अब ये 1976 में जुड़ा लेकिन 1974 में तो नहीं था। तब सुप्रीम कोर्ट ने अपना एक जजमेंट दिया था और उसमें बताया था कि अभी अपने पास सेकुलरिज्म नहीं है, लेकिन तो भी अपन इसमें कोई डाउट नहीं है कि अपने कॉन्स्टिट्यूशनल जो मेकर्स थे वो क्या करना चाहते थे, भारत को एक सेकुलर स्टेट बनाना चाहते थे। सेकुलर स्टेट का क्या मतलब है कि भारत की स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होगा, वो सारे रिलीजन को बराबर से क्या करेंगे, बढ़ावा देंगे और सब फ्री है अपना रिलीजन को मानने के लिए, उसको बढ़ावा देने के लिए और उसके इंस्टीट्यूशन को बनाने के लिए और उनका क्या करने के लिए, डेवलपमेंट करने के लिए। जैसे यहाँ आप देखेंगे यदि सेकुलरिज्म का यदि कोई पूछे कि आपके पास संविधान का क्या प्रूफ है, तो संविधान में कहाँ दिया है, तो आप देखेंगे राइट अगेंस्ट डिस्क्रिमिनेशन में साफ साफ लिखा है कि भारत की स्टेट रिलीजन के आधार पर किसी से भी क्या करेगी, कोई भेदभाव नहीं करेगी, कोई भी क्या करेगी, डिस्टिंग्विश नहीं करेगी। तो इसे ही यही कहीं ना कहीं सेकुलरिज्म को दर्शाता है। फिर आता है डेमोक्रेटिक।
तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो भारत का संविधान है वो अपनी अथॉरिटी किससे लेता है, जनता से लेता है। और भारत में क्या होते हैं, इलेक्शन होते हैं और हर पाँच साल में सरकार बनाई जाती है। और हर पाँच साल के में सरकार अच्छा काम नहीं करेगी तो भारत की जनता क्या कर सकती है, उनको हटा सकती है और नई सरकार को इलेक्ट कर सकती है। तो कहीं ना कहीं अपन डेमोक्रेटिक कल्चर पर आधारित है, हर चीज़ जनता कर रही है, जनता सरकार को हटा भी सकती है और सर, जनता सरकार बनवा भी सकती है। जैसे आप देखते हैं हर पाँच साल में, वो डेमोक्रेटिक का उदाहरण है। फिर आप यहाँ हिंदी में भी देख सकते हैं। अब आता है रिपब्लिक। तो रिपब्लिक भी मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ। रिपब्लिक का मतलब ये होता है कि जो भारत के जितने भी ऑफिसेज हैं वो सबके लिए खुले हुए हैं। जैसे आपको मालूम होगा कि यूके में जो है राजा रानी का कल्चर रहता है, किंग और क्वीन का, लेकिन भारत में आप देखेंगे प्रेसिडेंट क्या होते हैं, हर पाँच साल में इलेक्ट होते हैं और कोई भी प्रेसिडेंट बन सकता है, कुछ एक्सेप्शन को हटा के कोई भी प्रेसिडेंट अपने यहाँ बन सकता है। तो ये कहीं ना कहीं रिपब्लिक को दर्शाता है और मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, यहाँ आप हिंदी में भी देख सकते हैं। तो आपको यदि लेक्चर पसंद आया हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.